सबसे पहले मैं कॉमरेड राजा का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूँ कि आज उन्होंने हमारी पूरी टीम को इतने गर्म जोशी के साथ उन्होंने रिसीव किया और हमारी काफी अच्छी चर्चा हुई ये बिल्डिंग में मैं पहले खूब आता रहता था और उनकी पूरी टीम के साथ मेरा बहुत पुराना रिष्टा है सीएम बनने के बाद शायद मेरी मेरी विजिट है लेकिन जब NGO में मैं काम किया करता था तो उनकी वाइफ के साथ भी कॉमरे डैनी राजा के साथ भी हम जुगी बस्तियों में खुब काम करते थे सो बहुत पुरानी दोस्ती है बहुत पुराना रिष्टा है आज वापस इस बिल्डिंग में आके पुरानी यादें भी ताज़ा हुई और बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके as a CM so मैं बहुत-बहुत शुक्रिया दा करता हूं कि CPI ने अपना support announce किया है आम आदमी party आम आदमी party नहीं दिल्ली के लोगों के लिए दिल्ली के 2 करोड़ों लोगों का ये जंतंत्री का धिकार है दिल्ली के लोगों का ये हक है कि जिस सरकार को आज हमारी सरकार है कल किसी की भी सरकार हो सकती है तो जिस सरकार को वो चुनके भेजें उस सरकार को काम करने की सारी शक्तियां होनी चाहिए पावर होनी चाहिए ये तो एक बेसिक जनतांतरी का धिकार है जिसको छीना गया है तो आज CPI ने अपनी सपोर्ट जनता के लिए जनता के साथ दिल्ली के लोगों के लिए जाहिर की है इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत शुक्रियादा करता हूँ दूसरा इसको जितना मैं स्टडी कर रहा हूँ मैं ये देख रहा हूँ कि अगर कोई किसी को ये लगे कि ये दिल्ली हाफ स्टेट है इसलिए दिल्ली के लिए ओर्डिनेंस आया है ऐसा नहीं है ये इस किसम का ओर्डिनेंस राजस्थान के लिए भी आ सकता है फॉर ओल दा सब्जेक्ट्स इन दे कंकरेंट लिस्ट अगर दिल्ली के में इसको नहीं रोका गया तो कल जहाँ जहाँ नौन बीजेपी सरकारे बनेंगी वहाँ वहाँ उन स्टेट्स के लिए ऐसा ओर्डिनेंस आएगा मुझसे लिखवा लीजिया तो सब को मिलके पूरे देश के 140 करोड़ लोगों को मिलके सबी पार्टियों को मिलके इसका विरोध करना है इसके कुछ प्रोविशन्स हैं जो अभी तक जनता के बीच में नहीं आई है इन्होंने केवल सुप्रीम कोर्ट के आदेश को ही खारिज नहीं किया इसमें तीन और ऐसी प्रोविशन्स इन लोगोंने डाली है जिससे दिल्ली सरकार लगबख खतम हो जाती है इसके अंदर इन्होंने लिखा है कि अगर कोई मंतरी अपने सेक्रेटरी को कोई आदेश देगा तो सेक्रेटरी के पास ये पावर दे दी गई है सेक्रेटरी डिसाइड करेगा कि मंत्री का आदेश लीगली ठीक है कि गलत है अगर सेक्रेटरी को लगता है कि मंत्री का आदेश लीगली ठीक नहीं है तो सेक्रेटरी मंत्री का आदेश मानने से इंकार कर सकता है ये दुनिया के अंदर पहली बार हो रहा है कि सेक्रेटरी को मंतरी का बॉस बना दिया आपको दो उधारन देता हूँ अभी पिछले हफ़ते हुए हैं दिल्ली सरकार में विजलेंस सेक्रेटरी को सौरभ भारदवाज जी ने आदेश दिया वर्क एलोकेशन ओरर की ऐसे ऐसे होगा विजलेंस सेक्रेटरी ने अपने आपको अब एक दिल्ली सरकार के अंदर इंडिपेंडनेंट अथॉरिटी डिक्लेर कर दिया है वो कह रहा है कि इस ओर्डिनेंस के आने के बाद मैं ना तो चुनी हुई सरकार के प्रती जवाब दे हूँ और एलजी के प्रती भी जवाब दे हूँ मैं उस ऑथॉरिटी जो बनाई है उसके तुरू जवाब दे हूँ तो डे टुडे फंक्शिनिंग के लिए विजिलन सेक्रेटरी कह रहा है मेरा कोई बॉस नहीं है नो आ है मैं इंडिपेंडनेंट अथॉरिटी तो इस तर एक और केस के अंदर एक जगे जुगियां टूटी जो हमारा दिल्ली सरकार का वकील था उसने कोट में बहुत कमजोर दलीले दी ऐसा लगा कि वकील दूसरी पार्टी से मिला हुआ है मंत्री ने आदेश दिया कि अगली हेरिंग में हमें कोई अच्छा सीनियर एड़ोकेट हायर करना चाहिए तो सेकरेटरी फाइल पे लिखती है कि वकील हायर करने का प्रेरोगेटिव सेकरेटरी का है मंत्री मुझे आदेश ने दे सकता कि कौन वकील हायर करना चाहिए इसलिए आपका आदेश इलीगल है मैं आपके आदेश को नहीं मांती है ऐसे सरकार कैसे चलाएंगे अब तो हर सेक्रेटरी डिसाइड कर रहा है कि कौन सा अदेश लीगल है और जिसको मर जी इलीगल डिक्लेर कर जेते हैं बस अब सेक्रेटरी की डिसिशन फाइनल है वो सुप्रिंग कोड हर सेक्रेटरी सुप्रिंग कोड का जज़ बन गया है एक और इसके अंदर प्रोविशन है चीफ सेकेरेट्री को ये पावर दे दी गई ये कि वो डिसाइड करेगा कि कैबिनेट का till डेरीन लेगल है और इलिवल है कैबिनेट सुप्रीम होती है जैसे देश की कैबिनेट सुप्रीम है राज्य की कैबिनेट सुप्रीम होती है अब इसके अंदर ये पावर दे दी गई है चीफ सेकरेटरी तै करेगा कि कैबिनेट ने अगर कोई निरने लिया तो चीफ सेकरेटरी डिसाइड करेगा कि वो निरने लीगल है कि इलीगल है अगर उसे लगता है कि illegal है तो वो LG को refer करेगा और LG को power दी गई है वो किसी भी cabinet के decision को पलट सकता है आज तक भारत के इतिहास में दुनिया के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ कि bureaucracy को मंत्री के ओपर secretary को बिठा दिया और cabinet के ओपर chief secretary को बिठा दिया यह आज तक कभी नहीं है एक और इसके अंजर provision है कि दिल्ली सरकार में जितने commissions हैं जितनी authorities हैं statutory authorities हैं जितनी boards हैं उन सब का गठन अब के अंदर सरकार करेगे तो दिल्ली जल बोड का गठन अब के अंदर सरकार करेगे तो वो ही चलाएंगे फिर water sector दिल्ली ट्रांसपोर्ट कोर्परेशन का गठन अब के अंदर सरकार करेगे तो वो ही चलाएंगे ट्रांसपोर्ट सेक्टर दिल्ली electricity regulatory commission का जितने लगपक 50 से ज़्यादा commissions और अलग-अलग sectors के वो सारे अब के अंदर सरकार गठन करेगे तो दिल्ली सरकार क्या करेगी चुनाव क्यों कराते हो तो यह बहुत ही खतरनाक अध्यादेश है इसका जितना हम इसमें पढ़ रहे हैं जितना इसके अंदर जा रहे हैं उतना यह लग रहा है कि यह बहुत ही गलत नियत के साथ बनाया गया है भारतिय जनता पार्टी को दिल्ली के जनता ने कई बार हरा ख़या है और इतनी बुरी तरह से हरा एक बर एक बर तीन शीट दी सतर में से एक आठ सीट दी सतर में से उसके एम सीडी के अंदर हराया तो दिल्ली के चुनाव भो जीत नहीं सकते तो बैक डोर के तरू दिल्ली को चलाना चाते है यह गलत है जितनी भी पार्टिएंसापो को हराया जाएगा. Thank you so much. Thank you.